हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल education online पर। तो हम आज आपके लिए लेकर के आ गए हैं the home coming English prose का चैप्टर 4 The Home Coming का Short answer type questions. इससे पहले हमने first lesson chapter 1, chapter 2, chapter 3 का सब चीज़ कर चुके हैं हम। Reference to the context, Hindi में उसका पूरा मीनिंग बता चुके हैं आपको वर्ड बाय वर्ड, और शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन कर चुके हैं। The Home Coming का इससे पहले रेफरेंस टू द कॉन्टेक्स्ट हो चुका है और हिंदी मीनिंग भी हो चुकी है। अब शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन आज आपके लिए लेकर के हम आ गए हैं। सारे क्वेश्चंस महत्वपूर्ण होंगे, या तो एग्जाम में आ चुके हैं या फिर आने की ज़्यादा संभावना है, वैसे क्वेश्चन को हमने रखा है। तो ज़्यादा फटाफट इस वीडियो को लाइक कर दीजिए ताकि हम इस वीडियो को तुरंत शुरू करें। Subscribe Education Online and don't forget to press the bell icon for more update. Thank you. The Home Coming के जो राइटर हैं वो हैं रविंद्रनाथ टैगोर। ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके लिए हमने एक वीडियो बना दिया है जिसमें आप प्रोज के सारे लेसन्स और उसके राइटर के नाम बहुत आसानी से याद, बिना याद किए याद हो जाएगा। मतलब केवल आप वीडियो देखेंगे तो याद हो जाएगा आपको। आप जाकर के उसे प्लेलिस्ट में आप देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मिल जाएगा और आप वहां से देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा ये है शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन में। शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन का मतलब ये होता है कि शॉर्ट में आपको देना है, 25 से 30 वर्ड के भीतर ही देना है, उससे अधिक नहीं देना है। उससे कम आप एक लाइन के दीजिए, दो लाइन के दीजिए, लेकिन 25 वर्ड से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, 30 वर्ड से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। ठीक है। Who was Phatik? Phatik कौन था? तो Phatik was 14 years old boy. क्या था फटिक? 14 साल का बच्चा था। He was लड़का था। He was ring leader of naughty boys, और वह सभी शरारती बच्चों का सरदार था, एक तरह से सभी का रिंग मास्टर था। ठीक है, दूसरे क्वेश्चन पढ़ते हैं। तो how does Phatik feel when he is in Kolkata? Important question है ये, आपके एग्जाम में आ भी चुका है और आ भी सकता है। तो how does Phatik feel when he is at Kolkata? Phatik कैसा महसूस कर रहा था जब वह कोलकाता में पहुंच गया? ठीक है, जब वह कोलकाता में था तो वह कैसा महसूस कर रहा था? तो he does not feel happy, वह खुश तो नहीं था बिल्कुल भी। His aunt was not happy to see him, और उसकी आंट भी थी जो कि उसकी मामी थी, वो भी खुश नहीं थी। She scolds him on losing book, वह उसकी किताब चूंकि भूल गई थी फटिक की, तो इसके लिए वह उसकी मामी डांट रही थी उसे। He is the most backward boy in the school, और वह अपने स्कूल में भी सबसे पिछड़ा हुआ लड़का था। He feels very sad, और वह काफ़ी क्या महसूस कर रहा था, उदासी भरा महसूस कर रहा था, वह काफ़ी दुखी था। ठीक है, बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 3 की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर 3 ये है कि why does Bishambar want to take Phatik to Kolkata? Bishambar फटिक को कोलकाता क्यों ले जाना चाहता था? ठीक है, तो बिशंबर फटिक को कोलकाता क्यों ले जाना चाहता था? तो Phatik is a naughty boy. Phatik क्या था? वो एक शरारती बच्चा था। He is the ring leader of the boys. वह भाई जितने भी शरारती बच्चे थे उसके क्या था, एक रिंग लीडर था। He his mother is always angry with him, और उसकी माता हमेशा उससे क्रोधित हुआ करती थी इस उसके इस हरकतों से। So Bishambar wants to help him help his sister, और बिशंबर इसीलिए बिशंबर अपनी बहन की मदद करना चाहता था। ठीक है, what did Phatik and his friends decide to do? Phatik और उसके दोस्तों ने क्या करने का सोचा? तो स्टार्टिंग में ही एक पैसेज में, पहले पैसेज में ही है कि Phatik was a naughty boy, he was the ring leader of his gang. One day a new mischief got into his head. एक दिन उसके एक नई शरारत उसके दिमाग में आई। There was a heavy log lying on the mud flat of river waiting to be shaped into the mast for a boat. एक जो लकड़ी का लट्ठा था वह नदी किनारे पड़ा हुआ था, जो कि नाव बनने के शेप में आने के ही वाला था। Phatik and his friends decided that they should shift the log by force from its place and roll it away. Phatik और उसके दोस्तों ने सोचा कि वह इस जो लकड़ी का लट्ठा है इसको हम क्या करेंगे, धक्का दे, दे, दे करके नदी में बहा देंगे। The owner of the log would be angry and surprise and they would enjoy all the fun. और जो उसके लट्ठे का जो मालिक था, मालिक वो था वह क्या होगा, गुस्सा करेगा और तो आश्चर्यचकित होगा कि आखिर उसका लट्ठा गया कहाँ, और ये लोग को आनंद मिलेगा, ये लोग उसे एंजॉय करेंगे उस मोमेंट को। तो ये इस ये उसके फ्रेंड और फटिक ने डिसाइड किया था। आगे बढ़ते हैं। तो अगले क्वेश्चन करने से पहले एक बार फिर से आपसे कहना चाहूँगा कि लाइक कर दीजिएगा वीडियो को ज़रूर। लाइक करने से पैसा नहीं मिलता है, ये तो आप लोग जानते ही होंगे, तो लेकिन मोटिवेशन मिलता है, इससे पता चलता है कि हाँ आपको किस तरह की वीडियो पसंद आती है। अगर पसंद ना आए तो डिसलाइक भी कीजिए, आपकी मर्जी है। बाकी मेहनत सारी आपके लिए हो रही है। Who arrived at Phatik's house? Phatik के हाउस पर, फटिक के घर पे कौन आया? Bishambar brother of Phatik's mother, जो फटिक की जो माता थी उसके भाई बिशंबर, यानी कि who is the material uncle of Phatik, जो कि फटिक के मामा थे, केम टू फटिक्स हाउस, फटिक के हाउस पे आए। यहाँ तक भी आंसर पूरा है, लेकिन थोड़ा और डिटेल दे देते हैं। Bishambar had gone away soon after the marriage of Phatik's mother and his sister and he also started business at Bombay. और काफ़ी जो फटिक, फटिक की जो शादी हुई थी, फटिक के मामा की जो शादी हुई, बिशंबर की शादी हुई थी, उसके बाद से दोनों मुंबई में रहने लगे थे और वहाँ पे बिजनेस करते थे। सिक्स नंबर है why was Phatik unhappy in Calcutta. Phatik Calcutta में दुखी क्यों था? ऐसा एक क्वेश्चन और था, था इससे पहले कि फटिक कैसा महसूस कर रहा था कलकत्ता में। अब ये क्वेश्चन है कि फटिक कलकत्ता में दुखी क्यों था, तो इसका आंसर हो जाएगा Phatik was sent to Calcutta by his mother. She hoped that the boy would get good education and be happy there. ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस बात को ध्यान रखिएगा। तो वह आशा करती थी कि वहाँ पे लड़का जा कर के पढ़ने में ध्यान देगा और खुश रहेगा। Phatik too expected to have an exciting life but his aunt didn't show him any love. Phatik भी ऐसा ही महसूस कर रहा था कि वहाँ पे जाने के बाद काफ़ी अच्छा महसूस होगा, लेकिन उसकी जो वैसा उम्मीद किया था वैसे उनकी मामी नहीं निकली। She was rude with, rude with and found fault him with him. He was despised and insulted by everyone, and then his cousins also made fun of him. He was the most backward boy in the whole school. He was beaten unmercifully by the teacher day by day after day. That's why Phatik was unhappy in Calcutta. तो यहाँ पे जो है ये हमारे जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो थे वो ख़त्म होते हैं। तो हमने आपके लिए छः Short answer type question लेकर के आए हैं, इसमें से ही आना होगा तो अगर आएगा और, और भी अगर इम्पोर्टेंट होगी तो आगे हम जरूर लेकर के आएंगे उसको भी, लेकिन आप इसको प्रैक्टिस करते रहिएगा, इसको नोट जरूर कर लीजिएगा, साथ में आपको नोट्स भी तैयार हो जाएगा। बाकी पीडीएफ आपको हम प्रोवाइड करेंगे जल्द ही, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक देखने को मिल जाएगा, उसमें आप वहां से जाकर के पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो अभी के लिए इस विडियो में इतना ही, बने रहिए आप education online के साथ, तब तक के लिए bye, till then take care, bye bye, thank you.
Subscribe Education Online and don't forget to press the bell icon for more update. Thank you.